हेलो फ्रेंड्स, आज हम यूनिट टू पढ़ेंगे, जिसमें आपके ग्रामर के आठ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन रहते हैं, जिसमें से आपको आठ करना रहते हैं। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का रहता है। तो ये आप देख रहे हैं पेपर, इसमें टोटल टेन क्वेश्चन रहते हैं, तो आपको कोई आठ करना रहते हैं, जिसके अंदर सारी ग्रामर आती है। तो हम सबसे पहले ग्रामर में आज नाउन पढ़ेंगे, जो सेकेंड यूनिट का पार्ट है english language स्किल। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम पहले कि नाउन होती क्या है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, कार्य या अवस्था के नाम को हम नाउन कहते हैं। ओके, तो नाउन जो होती है पांच तरह की होती है। एक होती है प्रॉपर नाउन, जिसको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। एक होती है कॉमन नाउन, जातिवाचक संज्ञा। एक होती है कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा। एक होती है मटेरियल नाउन, जिसको बोलते हैं हम द्रव्यवाचक। और एक होती है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जिसको हम तो बोलते हैं भाववाचक। क्वेश्चन कुछ भी आ जाएगा, एक सेंटेंस दे देंगे, पूछ, पूछ लेंगे कि इसमें प्रॉपर नाउन कौन सी है, कलेक्टिव नाउन कौन सी है, तो आपको उसको अंडरलाइन करना है। तो सबसे पहले हमारी समझ होना चाहिए कि कौन सी, किसको कौन सी नाउन कहते हैं। तो हम समझेंगे सबसे पहले प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन किसको बोलते हैं? से हमारा तात्पर्य किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम से होता है, जैसे राम, दिल्ली, गीता, ये सभी जो हैं एक प्रॉपर नाउन है। किसी भी व्यक्ति का नाम, जैसे आपका जो भी नाम हो एक प्रॉपर नाउन है। किसी का नाम ताजमहल, ये भी एक प्रॉपर नाउन है। <clears throat> तो राम, दिल्ली और गीता, ये सभी एक प्रॉपर नाउन है, तो ये प्रॉपर नाउन के अंदर आते हैं। अगला है कॉमन नाउन। जिस नाउन से एक वर्ग अथवा जाति के व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे कॉमन नाउन कहते हैं। जैसे किंग, किंग में सारे किंग आ जाएंगे, बॉय में सारे बॉय आ जाएंगे, गर्ल्स में सारी गर्ल्स आ जाएगी, सिटी सारी सिटीज आ जाएगी। मतलब एक नाम बोल दिया अपने और उसकी पूरी जाति का वर्णन हो जाता है, तो उसको बोलते हैं हम कॉमन नाउन। ओके, अगला आता है अपना कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन किसको बोलते हैं? इसका मतलब समूह से होता है, जैसे कि टीम। एक टीम में सब आते हैं, मेल भी होती है, फीमेल भी होती है, एक टीम बन जाती है, कमेटी हो गया या आर्मी हो गया, तो ये कौन सी है? कलेक्टिव नाउन में आती है। अगला होता है मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन में जिस नाउन से ऐसे पदार्थ का बोध होता है जिससे दूसरी वस्तु बनाई जा सके, जैसे कि हम सिल्वर का बहुत बड़ा पार्ट लेके सिल्वर के गहने बनाते हैं, आयरन से लेके हम बहुत सारी टेबल कुर्सी बनाते हैं, वुड, तो ये कौन सी होगी? मटेरियल नाउन हो गई अपनी। आ, अगली है अपनी एब्स्ट्रैक्ट नाउन। इसी एब्स्ट्रैक्ट नाउन उसको बोलते हैं जो सिर्फ जिसको हम फील कर सकते हैं, ना देख सकते हैं ना उसको छू सकते हैं। ऐसे गुण जो भाव, क्रिया, अवस्था को व्यक्त करता है उसे हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन बोलते हैं। जैसे होनेस्टी, होनेस्टी मीन्स होता है कि ईमानदारी, ब्रेवरी मीन्स बहादुरी, हेट्रेड, लाउडर, लव, जिसको हम फील कर सकते हैं, ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, उसको बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो ये हमारी पांच तरह की नाउन होती है। अब इन नाउन के बारे में आपने जाना। अब अगला है नाउन के बारे में। अब क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं Okay, the army attack the outpost, इस तरीके से क्वेश्चन आता है। अब underline the collective noun, collective noun को अंडरलाइन कीजिए। ये B.Sc में पूछा हुआ था पिछले साल क्वेश्चन, इस तरीके से बोलते हैं कलेक्टिव नाउन को। अब आपको पता होता है कि कलेक्टिव नाउन किसको बोलते हैं, समूहवाचक। जो आपने पहले पढ़ा था कलेक्टिव नाउन किसको बोलते हैं, समूहवाचक। जो समूह का बोध कराता है उसे कलेक्टिव नाउन कहते हैं। और द आर्मी ये एक समूह का बोध करा रहा है, तो ये कौन सी होगी अपनी कलेक्टिव नाउन। ओके, अगला है honesty is the best policy, underline the abstract noun. अब होनेस्टी को आप देख सकते हैं क्या, मन छू सकते हैं क्या, बस आप पता लगा हाँ ये होनेस्ट मैन है, इस तरीके से ये आपका कंप्लीट। नाउन का एक और टाइप होता है countable noun and uncountable noun. Countable noun जिसको हम गिन सकते हैं, अनकाउंटेबल नाउन जिसको हम नहीं गिन सक-, गिन सकते। ये दो तरह की नाउन होती है। काउंटेबल नाउन के अंदर क्या क्या आ जाएगा, six tables, a few friends, मैं छः टेबल गिन सकते हैं, मेरे कुछ दोस्त हैं, बहुत सारी मूवीज़ हो गई। और अनकाउंटेबल जिसको हम गिन नहीं सकते, ऑक्सीजन को हम गिन सकते हैं क्या, अब मनी और फर्नीचर, अब आप बोलोगे मनी को हम गिन सकते हैं, फर्नीचर को भी गिन सकते हैं, लेकिन मनी और फर्नीचर ये दोनों अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं। मनी मीन्स क्या होता है, आप किसी पैसे से मतलब नहीं, आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है क्या है, वो सारी मनी के अंदर काउंट होती है। तो फर्नीचर हम एक दो फर्नीचर, फर्नीचर एक अनकाउंटेबल नाउन के अंदर गिना, ये एक अपवाद समझ लो कि फर्नीचर को हम अनकाउंटेबल नाउन के अंदर ही लेते हैं, ये एक रूल है। अब ये हो गया अपने नाउन के बेसिक चीज़ें। अब, अब आपने देखा कुछ सम और एनी के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में कि कहाँ सम लगता है कहाँ एनी लगता है। तो सिंपल सी बात है, जहाँ नेगेटिव सेंस दिख रहे हैं वहाँ आपको एनी लगाना है, और जहाँ पॉजिटिव सेंस मिल जाता है वहाँ आपको सम लगाना है। और इन दोनों का मतलब यही होता है कुछ, लेकिन कुछ यहाँ पर एनी का नेगेटिव सेंस देता है और सम आपको पॉजिटिव सेंस देता है। जैसे देयर, देयर आरएंट ऑरेंज, यहाँ पर कोई ऑरेंज नहीं है, या यहाँ पर कुछ ऑरेंज नहीं है, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, एनी। देयर आर ऑरेंज, अब ये पॉजिटिव सेंस दे रहा था, यहाँ पे क्या लग जाएगा, सम। इसी प्रकार से देयर आरएंट एग्स, तो एग्स में क्या लग जाएगा, एनी, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव लग गया है। और देयर इज सम बटर, ये पॉजिटिव सेंस दे रहा है। ओके, अब अगला यूज़ होता है मच और मेनी का। कंफ्यूज होते हैं मच और मेनी का लगते हैं, तो सिंपल सी बात है, मच जो होता है अनकाउंटेबल नाउन के साथ लगता है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। जैसे मिल्क को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, वाटर को काउंट नहीं कर सकते हैं, शुगर को काउंट नहीं कर सकते हैं, जिसको हम गिन नहीं सकते हैं वो वहाँ उसके साथ मच लगता है, और जिसको हम गिन सकते हैं उसके साथ मेनी लगता है, यानी काउंटेबल नाउन के साथ। जैसे how much milk do you drink, तुम कितना दूध पीते हो, तो यहाँ पे मच लगा, क्यों? क्योंकि इसको अपन मिल्क को अपन गिन नहीं सकते, इसलिए यहाँ पे मच का यूज़ हो गया। अगला है मेनी। अब एप्पल्स को हम क्या कर सकते हैं, गिन सकते हैं, तो many apples, how many apples, how much water do you, you drink every day, यानी मच लग गया मतलब वाटर को हम गिन नहीं सकते, अनकाउंटेबल नाउन है ना वाटर और मिल्क भी, लेकिन एप्पल क्या अकाउंटेबल नाउन है। How potatoes do we need, हमें कितने आलू की ज़रूरत है, अब आलू को आप गिन सकते हैं, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, मेनी।
I don't drink coffee, अब कॉफ़ी क्या है, I don't drink coffee, अब कॉफ़ी का आप काउंट कर सकते हैं नहीं, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, मच। तो ये आपकी एक बेसिक चीज़ पूरी हो गई। ऐसे रूल्स तो बहुत सारे हैं, काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, पर मैं आपको सिर्फ बेसिक बेसिक बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपकी नाउन की बेसिक कंप्लीट हो गई है। तो नाउन क्या हो गया, अब नाउन के बाद हम पढ़ेंगे एक सेंटेंस और देख लीजिए, we don't eat many sweets, हम ज़्यादा, हमने ज़्यादा स्वीट्स नहीं खाए, लेकिन we eat a lot of biscuits, यानी बहुत सारे के सेंस में अ लॉट ऑफ का यूज़ होता है। We don't eat many sweets and a lot के सेंस में हो गया। अब पढ़ेंगे हम आर्टिकल। आपका नाउन का चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब आर्टिकल्स, इसमें क्वेश्चन आते हैं आर्टिकल से, एक क्वेश्चन आपका तो यहाँ से फिक्स होता है। आर्टिकल सिंपल वे में समझे तो आर्टिकल होता है क्या है, एन और एनी और द, तीन आर्टिकल होते हैं। एन और एनी इन इनडिफाइनाइट आर्टिकल होगा, द का यूज़ हम डिफाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। अब सिंपल सब समझो, आर्टिकल जो होता है नाउन को डिफाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि दिस इज़ अ चेयर, अब चेयर क्या एक नाउन है, और कौन सी नाउन है, काउंटेबल नाउन है। तो काउंटेबल नाउन के साथ ही आर्टिकल का यूज़ किया जाता है, अनकाउंटेबल के साथ यूज़ नहीं किया जाता। और नाउन के पहले आर्टिकल आना ये ज़रूरी होता है। दिस इज़ अ चेयर, तो ये आया तो एक सेंटेंस अपना सही है, यह कुर्सी है। दिस इज़ अ चेयर, अब यहाँ आपने ए नहीं लगाया, यानी कि आपका क्वेश्चन गलत हो गया। तो मतलब कि नाउन को डिफाइन करने के लिए आर्टिकल का यूज़ किया जाता है, सिंपल सी बात है। ओके, कहाँ ए लगता है कहाँ एन लगता है वो हम आगे देखेंगे। और अगला सेंटेंस देखिए, she is an excellent student. अब यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एन लगा हुआ है। आप बोलोगे स्टूडेंट तो यहाँ है, नाउन तो हमारे इसके आगे क्यों लगा। अब नाउन की जो विशेषता बताता है उसको क्या बोलते हैं अपन, एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव के पहले ही आर्टिकल का यूज़ किया जाएगा, ना कि बीच में। ये रूल होता है। जो नाउन की विशेषता बताता है उसको एडजेक्टिव, जैसे कि you are a good student, तो स्टूडेंट कौन हो गए आप, और गुड क्या आपकी विशेषता बताया अच्छा, तो जो विशेषता बताता है उसको एडजेक्टिव बोलते हैं। तो यू आर ए, तो ए कहाँ से, यू आर ए गुड, तो ये क्या हो गया आपका एडजेक्टिव, और ए कहाँ लगा, स्टूडेंट, ये नाउन के, यानी कि एडजेक्टिव के पहले आपका ए का यूज़ किया जाएगा। ओके, इतना समझ में आया। अब आप ए कहाँ लगेगा, एन कहाँ लगेगा, अब ये देखेंगे हम। शब्द जहाँ उच्चारण वोवेल से होता है वहाँ ए का यूज़ किया जाता है। जैसे क ख ग घ ण, आपका उच्चारण वोवेल से हो रहा है तो वहाँ पर ए का यूज़ किया जाएगा, और एन का यूज़ वहाँ होगा यदि उस शब्द का उच्चारण प्रथम ध्वनि अपनी कौन सी होनी चाहिए, स्वर होनी चाहिए, तो वहाँ पे एन लगता है। जैसे आ आ ई ई ओ ए औ ए औ, तो वहाँ पर क्या लगेगा, एन लगेगा। अपन आगे समझते हैं उदाहरण से।
उदाहरण से और अच्छा क्लियर हो जाएगा। एन अम्ब्रेला, तो अ उच्चारण हो रहा है यहाँ पे, तो क्या लगा दिया अपनों ने? एन। यूनियन, य उच्चारण हो रहा है तो यहाँ पे क्या लगा अपनों ने? ए। वन, व उच्चारण हो तो क्या लगेगा? ए। मतलब कहने मतलब जहाँ अ, आ, ई, उ, उ, ए, आई, औ आता है वहाँ पर आपको एन लगाना है, और बाकी नहीं आता तो सीधा आप देख के ए लगा सकते हैं, ठीक है। अब अ यूनिवर्सिटी, अब यहाँ पे य आ रहा है तो यहाँ पे क्या लग गया? ए। और ये, ये, ये थोड़ा कन्फ्यूजन वर्ड आता है, तो इसके सामने आप इसको you pronunciation होता है इसका, इसका मतलब तो भेड़ का बच्चा होता है, तो इसके आगे हमेशा ए लगेगा। एन ऑनेस्ट, ओनेस्ट, ओ उच्चारण आ रहा है इसका, तो उसमें क्या लगेगा? एन लगेगा। और द कहाँ लगता है? कोई भी चीज़ यूनिक होती है जो एक ही होती है उसके आगे हमेशा द लगता है, जो निश्चित होती है। जैसे कि नदियों के नाम फिक्स होते हैं, द यमुना, उसकी जैसी नदी थोड़ी ना कोई है क्या, द गंगा, ये में आगे द, समुद्र के नाम के आगे भी द लगता है, द अरेबियन सी, महासागर के नाम के आगे भी द लगता है, द इंडियन ओशन, द्वीप समूह the Lakshadweep, the sun, the earth, जो यूनिक है अपने आप में उसके आगे द लगता है। जो स्पीसाई हो जाए, जिनकी विशेषता बताई जाती है, झील, the Wular lake, lake means होता है झील, तो उसके आगे भी द लगता है। अब कुछ हम प्रैक्टिस करेंगे इस पर, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो आप पोस्ट करके वीडियो इसका आंसर क्लिक करने की कोशिश करेंगे। Please give me a knife, अब उच्चारण क्या हो रहा है? नाइफ, न, आपको पता है जहाँ अ आ ई ई उ आता है वहाँ एन लगता है, और जहाँ ये नहीं है वहाँ क्या लगाएंगे अपन? ए, तो यहाँ पर क्या आएगा? ए, ठीक है। अगला, unwanted guest disturb our plan, तो यहाँ पे क्या हो गया? अ आ गया ना उच्चारण, अ अनवांटेड, अन, तो अ उच्चारण यहाँ पे क्या लगेगा? N. Okay, I have ओ, यहाँ पे क्या आ रहा है? ओ। अब देखो यहाँ पे एक थोड़ा ट्रिकी है, यहाँ पे एस लगा हुआ है, और आपको क्या बोला था, जहाँ प्लूरल नाउन आ जाती है, ये रूल होता है आर्टिकल का, जहाँ पर प्लूरल नाउन आ जाती है वहाँ आर्टिकल यूज नहीं होता है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर क्या ऑरेंजेस हो गया, यानी कि संतरे हो गए, तो यहाँ पे कोई आर्टिकल यूज नहीं होगा, ये रूल होता है। अगला पढ़ेंगे, Ram is English teacher, English teacher क्या आ रहा है? इंग्लिश टीचर, ये आ रहा है ना इंग्लिश टीचर, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? एन आ जाएगा। Many people consider as unlucky, unlucky हो गया, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? एन आ जाएगा। दिस इज अ यूनिवर्सिटी, यह प्रोनाउंसिएशन हो रहा है, तो यहाँ पे ए आ जाएगा। I am a student of Vikram university, अब देखो यहाँ पे क्या आ गया? विक्रम यूनिवर्सिटी। एक रूल ये भी होता है, ये एक प्रॉपर नाउन है। प्रॉपर नाउन किसको बोलते हैं? किसी के नाम को हम प्रॉपर नाउन बोलते हैं। तो प्रॉपर नाउन के आगे कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं होता है, यह भी एक रूल होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा। ओके, अ एप्पल डे, ए प्रोनाउंसिएशन हो रहा है यानी कि एन आ जाएगा यहाँ पे। Cheetah is fastest animal on the earth, देखो अर्थ के आगे यहाँ पे द यूज़ किया हुआ है ऑलरेडी। अब जो ई एस टी जो फास्टेस्ट यानी कि सबसे तेज, यानी कौन सी डिग्री, ये सुपरलेटिव डिग्री है। हम आगे बढ़ेंगे सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है सारी डिग्रियाँ, तो ध्यान रखो बस कि जहाँ सुपरलेटिव डिग्री होती है उसके आगे द लगता है। यानी कि जो चीता है एक ऐसा नहीं जो पृथ्वी को सबसे तेज दौड़ता है, तो फास्टेस्ट यानी सुपरलेटिव डिग्री हो गई, तो इसके आगे क्या लगेगा, the. Lal Bahadur Shastri was an honest man, honest O pronunciation हो रहा है। अगला, Red Cross works a lot for the poor people, तो यहाँ पे क्या लगेगा, द। डिनर इज रेडी, तो यहाँ पे क्या लगेगा, द डिनर इज रेडी, मतलब कि हमारा खाना तैयार है। तो डिनर के आगे क्या लगेगा, द। और द रेड क्रॉस वर्कर्स, ये किसी रेड क्रॉस वर्कर की बात कर रहा है, यानी किसी एक विशेष व्यक्ति की बात कर रहा है, इसलिए यहाँ पे क्या लगा अपने, द लगा है। I am reading novel by Chetan Bhagat, okay, तो I am a, I am reading a novel, मैंने एक नोवेल पढ़ी जो चेतन भगत द्वारा लिखी गई है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे अपने क्या लगा दिया, ए लगा दिया। और सेकंड सेंटेंस देखिए, I am a reading novel, कौन सी, टू स्टेट, टू स्टेट कोई नोवेल, अब कोई विशेष नोवेल पढ़ी यानी फिक्स हो गई है, निश्चित हो गई, इसलिए यहाँ पे क्या लगा दिया अपन ने, द लगा दिया। आपको बोला था कि जो चीज़ निश्चित हो जाती है, डिफाइन हो जाती है और जो अपने आप में यूनिक होती है, वहाँ पे क्या लगेगा, द लगेगा। अब टू स्टेट एक यूनिक नोवेल है, इसे एक नाम दे दिया इसने, इसलिए यहाँ पे द का यूज हो गया, जबकि आगे क्या कोई नोवेल यानी कोई, इसलिए यहाँ पर ए लग गया। Okay, this is a nice movie. Ram Kumar is an M L A, A pronunciation हो रहा है। Today I saw you, you pronunciation हो रहा है, तो क्या आएगा यहाँ पे, ए आएगा। तो ये आपके आर्टिकल कंप्लीट। ये पूरा बेसिक है, और आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही हो आर्टिकल में तो आप कमेंट कर दीजिए कि सर यहाँ पे ए क्यों आया, यहाँ पे एन आया, तो हम नेक्स्ट वीडियो में उस क्वेश्चन को लेके हम डिस्कस कर देंगे। ग्रामर से रिलेटेड कोई भी आपकी कुछ डाउट हो तो आप सीधा कमेंट कर देना कि सर इसमें ऐसा क्यों आया, तो मैं आपको उसको पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा अगले वीडियो में। नाम हो गया। अब कुछ आपके कंफ्यूजिंग वर्ड हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं, वो थोड़ा सा आप लर्न कर लेंगे। इसे मैं अगले तीन वीडियो में आपके सारे कंफ्यूजिंग वर्ड कवर कर दूंगा। तीस से चालीस कंफ्यूजिंग वर्ड है। पहले मैं आपके दस कंफ्यूजिंग वर्ड लेता हूँ। पहला कंफ्यूजिंग वर्ड है एक्सपेक्ट, यानी क्या होता है, स्वीकार करना। जैसे आप किसी की रिक्वेस्ट स्वीकार करते हैं, कोई आपसे प्रार्थना कर रहा है, तो वहाँ उसके लिए क्या लगता है, expect. I accept your advice, मैंने आपकी एडवाइस स्वीकार कर ली। एक होता है एस्पेक्ट, यानी होता है प्रोनाउंसिएशन लगभग एक जैसा होता है, लेकिन स्पेलिंग से आप इसको पकड़ सकते हैं। एस्पेक्ट के अलावा I have a car except a bike, यानी मेरे पास एक कार है बाइक के अलावा, इसके अलावा मेरे पास एक बाइक भी है, तो इसका मीनिंग निकलता है के अलावा। एक होता है एस्पेक्ट मीन्स होता है उम्मीद करना। जैसे ना मेरी आपसे बहुत एक्सपेक्टेशन थी, जैसे everyone expect Hari has pass, सबने यह उम्मीद करी थी कि हरी पास हो जाएगा, तो वहाँ पे क्या एक्सपेक्ट यूज होता है, एक्सेप्ट यानी कि के अलावा, नहीं एक्सेप्ट मीन्स होता है किसी चीज़ को स्वीकार करना। एक होता है एक्सेस, एक होता है एक्सेस। तो एक्सेस मीन्स होता है कि बोलते हैं कि मेरी बहुत पहुँच है, I have no access to vice chancellor, मेरे पास वाइस चांसलर तक पहुँच का कोई एक्सेस नहीं है, यानी कोई पहुँच नहीं है। एक होता है एक्सेस, एक्सेस यानी कोई भी चीज़ बहुत प्रचुर मात्रा में अपने पास है। जैसे excess of anything is bad, किसी भी चीज़ की ज़्यादातर अपने लिए बहुत बैड होती है। जैसे बोलते हैं ना कोई ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा अच्छा होना भी बुरी बात है, इसलिए वो एक्सेस का यूज़ किया जाता है वहाँ पे कि ज़्यादा पढ़ाई कर ली या फिर कम कर ली, तो ज़्यादा पढ़ी यानी एक्सेस यानी प्रचुरता में, यानी कि अधिक से ज़्यादा मतलब कि बुरा प्रभाव पड़ता है उसका। एक और आगे अपना एक होता है अफेक्ट, होता है इफेक्ट। अब अफेक्ट जो होता है इसको वर्ब की तरह यूज़ किया जाता है और इफेक्ट को यूज़ किया जाता है नाउन की तरह, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद वर्ब आती है और वर्ब के बाद नाउन आती है। देखो कैसे समझेंगे इसको। Our work may affect your health, यानी असर करना, ज़्यादा काम करना तुम्हारी हेल्थ को असर करेगा, मतलब कि बुरा हैबिट करेगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, वर्ब की तरह यूज़ की हुई, इसको आप सब्जेक्ट मान लो, इसको वर्ब मान लो, इसको हेल्थ को नाउन मान लो। तो यहाँ पे किस ना वर्ब की तरह यूज़ की हुई है। अब देखो इफेक्ट, ये एक नाउन यानी परिणाम की तरह, परिणाम की तरह। Punishment had every little effect on him, ये हो गया अपना सब्जेक्ट, ये हो गया अपना वर्ब और ये हो गया नाउन। यानी कि उसको हमने सजा दी लेकिन उस पर कुछ इफेक्ट नहीं पड़ा, तो ये क्या एक नाउन की तरह यूज़ हुई है और ये एक वर्ब की तरह यूज़ हुई है। लगभग एक जैसा असर मीनिंग होता है, लेकिन इनकी पोजीशन चेंज चेंज होती है। सब्जेक्ट का फॉर्मेशन होता है, कहीं भी आप सेंटेंस देखते हैं इंग्लिश में तो एक उसका एक सब्जेक्ट होगा, उसके बाद एक वर्ब आएगी और इसके बाद एक नाउन आएगी। ये इस तरीके से आपका पूरा सेंटेंस चलता है इंग्लिश के अंदर। तो उसी तरह अपने इफेक्ट इफेक्ट को आपको उसी तरह का समझना है। उसी तरह का वर्ड है एक एडवाइस और एडवाइस, ये भी सेम वर्ड है लेकिन इनकी पोजीशन अलग अलग है। अब एडवाइस जो सी वाला है इसको हम नाउन की तरह यूज़ करते हैं, जैसे we must act on your advice, वी क्या हो गया? सब्जेक्ट, और ये पूरा क्या हो गया? वर्ब हो गया, और ये क्या हो गई? नाउन। तो ये नाउन की तरह यूज़ हो गया यहाँ पे। अगला, I advise you to work hard. अब ये क्या हो गया? एक वर्ब की तरह यूज़ हो गया। ये क्या हो गया? अपना सब्जेक्ट और ये वर्ब। तो जहाँ वर्ब का यूज़ होता है बीच में, तो वहाँ सलाह देना। मैंने आपको सलाह दी कि वर्क हार्ड करो, मैंने दी ना, तो आपको मैं कुछ काम करने के लिए दे रहा हूँ, यानी क्या है? ये एक वर्ब है। और नाउन क्या है? We must act on your advice. हमें, हमको आपकी एडवाइस पर काम करना चाहिए। तो ये नाउन की तरह यूज़ हो गया, यानी सी जो होती है नाउन, यानी पीछे वाली पोजीशन पे यूज़ होता है। अब आप पढ़ेंगे एक्सीडेंट होता है, एक इंसिडेंट होता है। एक्सीडेंट मतलब कोई भी दुर्घटना हो जाती है उसको एक्सीडेंट बोलते हैं। He has killed in a road accident. वह एक रोड एक्सीडेंट में मारा गया, एक दुर्घटना मारा गया। जैसे आपके जीवन में कोई घटना घटती है उसके लिए इंसिडेंट का यूज़ किया जाता है। This is an important incident in his life, मतलब उसकी ज़िंदगी में कोई इम्पोर्टेंट इंसिडेंट हुआ है, कुछ परिवर्तन हुआ है। ओके, अगला है अल्टर, और एक होता है, ये भी इसको अल्टर ही प्रोनाउंसिएशन पढ़ेंगे। दो तरह के होते हैं, एक ए वाला एक ई वाला। तो ए वाला जो होता है, एक टेबल होती है जिसपे हम भगवान की प्रतिमा रखते हैं, उसको बोलते हैं हम altar. He laid his offering on the altar of god of Durga. मतलब कि इसने लेड में से रखना होता है कि उसने आ, आ, टेबल के ऊपर भगवान दुर्गा माता की जो मूर्ति होती है वो रखी है। यानी एक अल्टर होता है बदल लेना। I will not alter my decision, मैं अपना डिसीजन नहीं बदलूंगा। तो ई के ये यूज होता है बदल लेना। ओके, अगला है ब्रेक। एक होता है ब्रेक, एक होता है ब्रेक। दो तरह के ब्रेक होते हैं, है ना। किसी चीज़ को हमने ब्रेक कर दिया, यानी कि वो होता है बी आर ई के, तोड़ना। We do not break this toy, हमें इस टॉय को नहीं तोड़ना चाहिए। और एक बेर ब्रेक होता है जो कार पे लगता है, है ना, बाइक वगैरह पे। He applied the brake to stop the car. अगला है ब्रोट, एक होता है brought, board, brought and board. Board मतलब कि किसी चीज़ से हम बोर होते हैं, वो ज़्यादा बोलता है उससे बोर हो जाते हैं। एक होता है board, this is a card board, मतलब कि पटल, मतलब जैसे बोर्ड होता है इस तरीके से। अगला है कास्ट, जैसे चयन चयन करना इसका मीनिंग होता है, जैसे please cast your vote in my favour, कि आप मुझे वोट दीजिए। कास्ट मतलब हमारा हमारा आप चयन कीजिए। किसी चीज़ का चयन होता है ना तो उसके लिए कास्ट यूज़ किया जाता है। ये कास्ट जो हम भारतीयों ने बांट रखी है, we must end caste system, हमें कास्ट सिस्टम बंद कर देना चाहिए। ओके, जो हिंदू मुस्लिम जो भी कास्ट सिस्टम है हमारा, इस तरीके से। एक होता है कैनवास, एक कैनवास में एक अगर एस एक ही है तो इसका मतलब होता है एक मोटा कपड़ा।
The tent is made of canvas, जो टेंट है ये कैनवास से बना हुआ है। और अगला, अगर आप डबल एस आ जाए तो इसका मतलब घूम घूम कर वोट मांगना। He is canvassing for vote, मतलब कि वो घूम घूम कर वोट मांग रहा है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। आपको मैंने आर्टिकल और नाउन्स बताए हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं टेंस और जो भी बच रहा है एडवर्ब एडजेक्टिव उस पर बताऊंगा। और आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो ग्रामर से इशू सेकेंड यूनिट में तो आप कमेंट कर दीजिए वो पूरा सेंटेंस के सर इसमें ये है और ये कुछ गलत आ रहा है, तो मैं आपको उसको डिस्कस कर दूंगा कि वो ऐसा कुछ हो। और तीन से चार वीडियो में आपका ये पूरा इंग्लिश का मैं कवर कर दूंगा, उससे आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा और उसके बाद आपको पढ़ने में काफ़ी आसानी होगी। Okay, thank you.